नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह कृषि फसलों में क्या ट्रेंड रहने की उम्मीद है। शुरुआत एडिबल oil कॉम्प्लेक्स में soyabean से करते हैं। हमने देखा है कि पिछले काफ़ी हफ्तों से soyabean 6100 के सपोर्ट और 6500 के रेजिस्टेंस के बीच ट्रेड कर पा रहा है। ऊपरी स्तरों से दबाव देखने मिला है, लेकिन निचले स्तरों से बाइंग भी आते हुए दिखी है। मीडियम टर्म अगर देखें, यानी नेक्स्ट दो महीने की बात करें तो ऐसा लगता है कि 6900 का एक टारगेट पेंडिंग है और उसके ऊपर 7300 तक भी प्राइसेस जा सकती हैं। तो जो डिप है वो अभी भी एक बाइंग अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगी, ऐसा मेरा मानना है। वहीं पर अगर हम कॉटन सीड oil के या बिनौला खल की बात करें तो हमने देखा है कि पिछले दो हफ्तों से एक दायरे में कारोबार हो रहा है। 3050 से लेकर 3300 के बीच काफ़ी अप एंड डाउन प्राइसेस कर रही हैं और फ़िलहाल जो क्लोजिंग आई है वो 3120 के करीब देने में कामयाब हुआ है। ऐसा लगता है कि जो बड़ी सी एक मूव आई थी लगभग नवंबर और जनवरी के बीच, तो उसके बाद एक करेक्शन का दौर जारी है। लेकिन मैं मेंटेन करूँगा कि जो पहले हमने टारगेट्स डिस्कस किए थे तीन हज़ार चार सौ और तीन हज़ार पाँच सौ पचास के, वो अभी भी मेंटेन्ड है और जब अगला जो दौर आएगा तेज़ी का, अब वो इन स्तरों को प्राइसेस अचीव कर पाएंगी। इमीडिएट तौर पे तीन हज़ार पचास और उसके बाद दो हज़ार नौ सौ का एक मेजर सपोर्ट है। जब तक ये सपोर्ट होल्ड कर पा रही हैं तब तक बाय ऑन डिप की रणनीति अपनाई जा सकती है। अपसाइड में तीन हज़ार चार सौ और उसके बाद में तीन हज़ार पाँच सौ पचास के जो टारगेट डिस्कस हुए हैं वो अचीव हो सकते हैं। वहीं मसाला कॉम्प्लेक्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा एक्शन यहीं पर देखने मिला है। हमने जीरे में बीस हज़ार दो सौ का जो लक्ष्य था, जो पिछले हफ्ते डिस्कस हुआ था, वो अचीव होते हुए दिखा है। जिस प्रकार हमने बात की थी कि फ़िलहाल जो करेक्शन है, यानी पिछले हफ्ते जो करेक्शन थी वो अठारह हज़ार नौ सौ तक जा सकती है, अठारह आठ सौ तक जा सकती है, लेकिन ओवरऑल बीस हज़ार दो सौ का एक लक्ष्य है जो पेंडिंग है। हमने देखा कि वीकली क्लोज उसके आसपास ही दिया है और अब ऐसा लगता है कि ये भी जो लक्ष्य है ये आने वाले समय में ब्रीच हो सकता है। अगर बीस हज़ार दो सौ के ऊपर प्राइजेस सस्टेन होती हैं तो बीस हज़ार आठ सौ पचास तक के स्तर देखने मिलेंगे। और पोजिशनल बेसिस, यानी अगर मैं डेढ़ से दो महीने की बात करूं तो ऐसा लगता है कि बाईस हज़ार के ऊपर के लेवल हमें जीरे में देखने मिल सकते हैं। तो काफ़ी समय के बाद जीरे में एक लंबी तेज़ी और सस्टेनेबल तेज़ी दिखाई दे रही है और मेरा मानना है कि काफ़ी अच्छी ऊंचाइयां जो प्राइजेस हैं वो छू सकती हैं आने वाले एक से दो महीनों में। वहीं पर हमने धनिए में और हल्दी में भी एक अच्छा खासा रिवर्सल आते हुए देखा। खास करके हमने देखा कि धनिया जो करीबन 9,800 के करीब ट्रेड कर रहा था उसने दो ही दिनों में लगभग 600 से 700 पॉइंट्स की रैली देते हुए 10,500 के करीब की क्लोजिंग दी है। आने वाले कुछ समय में इमीडिएट तौर पे 10,200 का एक सपोर्ट आता हुआ दिखता है या बनता हुआ दिखता है और जब तक ये होल्ड कर रहा है तब तक इमीडिएट ट्रेंड ऊपर की तरफ है। 10,500 के ऊपर अगर प्राइसेस सस्टेनेबल ट्रेड देती हैं यानी डेली क्लोज आ जाता है तो जो नेक्स्ट इमीडिएट टारगेट है वो दस आठ सौ पचास का होगा। हालाँकि जो पोजिशनल व्यू है यानी नेक्स्ट दो या तीन हफ्तों का अगर व्यू ले लें तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ तक हमें धनिया में जो लेवल है वो जाता हुआ दिख सकता है। वहीं पर हल्दी में भी सिमिलर ट्रेंड फॉलो करते हुए ऐसा लग रहा है कि नौ हज़ार आठ सौ से नौ हज़ार सात सौ के बीच महत्वपूर्ण सपोर्ट्स हैं। जब तक ये होल्ड कर पा रहे हैं तब तक अपसाइड में हमें यहाँ पर भी दस हज़ार पाँच सौ का पहला लक्ष्य देखने मिलेगा और अगर प्राइसेस उसके ऊपर भी सस्टेन होती हैं तो दस हज़ार नौ सौ तक के लेवल हमें एक हफ्ते से दस दिनों में देखने मिल सकते हैं। तो यहाँ पर भी जो निवेशक हैं वो बाइंग पोजीशन बना सकते हैं। जो रुझान है वो ऊपर की तरफ रहेगा और आने वाले दो या तीन हफ्तों में हमें नई ऊंचाइयाँ देखने मिलेगी। वहीं पर अगर हम ग्वार कॉम्प्लेक्स की तरफ रुख करें तो एक करेक्शन डेफिनेटली देखने मिली। जो हम ग्यारह हज़ार पाँच सौ के लेवल की बात हुई थी ग्वार गम में वो टेस्ट हो चुका है और वहाँ से प्राइसेस थोड़ी बहुत संभली भी हैं। वहीं ग्वार सीड में भी हमने देखा कि एक करेक्शन लगभग 6250 के जो स्तर थे वहाँ तक आई। इनफैक्ट 6170 80 तक भी दाम गए। हालाँकि जो क्लोजिंग है वो छः तीन सौ के करीब देने में कामयाब हुआ है ग्वार सीड। ग्वार गम का रुख अगर लें तो ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में कुछ समय तक एक रेंज बाउंड यानी एक दायरे में कारोबार होने की उम्मीद है। ये दायरा ग्यारह हज़ार पाँच सौ से लेकर बारह हज़ार एक सौ का होगा। हालाँकि अगर उससे आगे हम देखें यानी दो से तीन हफ्तों की बात करें तो ऐसा लगता है कि नई ऊंचाइयाँ रिसेंट हाइज देखने मिल सकते हैं। यानी जो हमने बारह हज़ार दो सौ के हाइज देखे थे उसके ऊपर एक बार प्राइसेस जा सकती हैं और अपसाइड में ये पॉसिबल है कि हम बारह हज़ार आठ सौ तक के लेवल भी देख पाएँ। तो पोजिशनल जो रुख है वो ऊपर की तरफ है, आ, लेकिन आ, बहुत ही जो छोटी अवधि है नेक्स्ट चार या पाँच सेशंस की बात करें तो बारह एक सौ और ग्यारह पाँच सौ के बीच बीच अप एंड डाउन प्राइजेस करेंगे एंड इस बीच जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं वो ट्रेड कर सकते हैं। पोजिशनल बेसिस पे अगर यहाँ पर सपोर्ट देखा जाए तो लोअर एंड पे करीबन इमीडिएट तौर पे दस हज़ार नौ सौ का एक पोजिशनल सपोर्ट है, जिसके नीचे फ़िलहाल प्राइजेस जाने की उम्मीद नहीं दिखा रही हैं। वहीं ग्वार सीड में अगर हम इम्पोर्टेंट लेवल्स की चर्चा करें तो इमीडिएट तौर पे तो 6100 का इम्पोर्टेंट सपोर्ट है और उसके नीचे 5900 काफ़ी महत्वपूर्ण सपोर्ट है। जब तक ये दो लेवल होल्ड कर पा रहे हैं तब तक जो रुख है नेक्स्ट तीन या चार हफ्तों के लिए वो ऊपर की तरफ होगा। लेकिन इमीडिएट तौर पे अगर एक हफ्ते की बात करें तो जो रुझान है वो मिक्स्ड रहेगा, यानी एक एक दायरे में यहाँ पर भी कारोबार देखने मिलेगा 6130 और 6400 के बीच। तो जब एक्सट्रीम एंड्स पे आता है यानी 6400 के करीब मिले तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स बिकवाली कर सकते हैं या 6130 के करीब खरीदारी कर सकते हैं। आ, लेकिन जो लंबी अवधि के निवेशक हैं वो डिप पे अगर बाइंग करें तो मुना, मुनाफा मिलने की अच्छी उम्मीद हो सकती है। अपसाइड में इमीडिएट तौर पे छः हज़ार छः सौ का एक लेवल है जो हमें आने वाले कुछ हफ्तों में देखने मिलेगा और उसके बाद करीबन छः हज़ार नौ सौ पचास का लक्ष्य लेके चला जा सकता है। वहीं पर अगर हम यहाँ पर कैस्टर सीड की बात करें तो कैस्टर सीड में काफ़ी समय के बाद 6500 के ऊपर क्लोजिंग बेसिस होल्ड करने में कामयाब हुई है प्राइजेस और रुख जो है वो ऊपर की तरफ ही है आ, कुछ हफ्तों से, लेकिन price जो है वो 6500 के ऊपर सस्टेन नहीं हो पा रही थी। क्योंकि इस बार क्लोजिंग आई है तो ऐसा लगता है कि ये रैली 6800 तक एक्सटेंड हो सकती है, यानी करंट लेवल से करीबन तीन से चार फीसदी और बढ़त हमें देखने मिलेगी। जो सपोर्ट है वो 6330 के करीब एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। जब तक ये होल्ड कर पा रहा है डेली क्लोजिंग बेसिस तब तक डिप पे बाइंग करना फ़ायदे का सौदा हो सकता है और अपसाइड में 6800 से 6820 तक के लक्ष्य लिए जा सकते हैं। तो ये था एक जायज़ा कि जो मेजर agri कमोडिटीज़ हैं उसमें आने वाले कुछ सेशंस में क्या रुझान देखने मिल सकता है। धन्यवाद।